हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Perfect Mobile Solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है redmi brand का है, आप देख सकते हैं बैक साइड में नीचे की तरफ redmi की ब्रांडिंग है और मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है redmi A one. ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है redmi A one. Okay, आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं redmi A one का F R P bypass करने का, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। तो दोस्तों अगर आपके पास redmi A one है और आपकी डिवाइस frp lock है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है, तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे विदाउट पीसी विदाउट लैपटॉप बिल्कुल फ्री में आप अपने redmi A one का F R P bypass कर पाएंगे, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव कर पाएंगे। ओके, अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको कैसे कंफर्म होगा कि आपकी डिवाइस frp lock है, तो इसका एक छोटा सा ट्रिक इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूं। आप ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए तो आपको एक छोटा सा लॉकर शो करता है। ओके, इस टाइप का लॉकर शो कर रहा है ना, इसका मतलब आपकी डिवाइस frp lock है। अगर यहाँ पे इस टाइप का लॉकर शो नहीं करता तो आपकी डिवाइस frp lock नहीं होती। लेकिन फिर भी मैं आपको पूरी तरह कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है redmi A one, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। तो इसके लिए सिंपल मैं यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ से सिंपल नेक्स्ट करूंगा। ये बॉक्स है तो आपको सिंपल इस बॉक्स को चेक करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। ओके, यहाँ देखिए स्किप का ऑप्शन है तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ ध्यान दीजिए कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, नीचे की तरफ नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन शो नहीं कर रहा है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई दोस्तों। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। अब कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है redmi A one, ये पूरी तरह से frp lock है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस frp lock होती है, यानी कि गूगल अकाउंट लॉक होती है। ओके, ध्यान दीजिए, यहां पे डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पिन, यानी कि आपको ये पिन वेरीफाई करना होगा। अगर आपको ये पिन पता है तो ये पिन आप सिंपल यहाँ पे एंटर करें, नीचे से इस एरो पे क्लिक कर दें। अगर आप सही पिन एंटर करेंगे तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से अनलॉक हो जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये पिन हमें नहीं पता है। एक चीज और ध्यान देना होगा आपको, यहाँ पे वेरीफाई पिन का ऑप्शन है तो यहाँ पे वेरीफाई पासवर्ड या वेरीफाई पैटर्न का भी ऑप्शन हो सकता है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, चूंकि वेरीफाई पिन का ऑप्शन है और पिन हमें नहीं पता है, तो अब हम सेकेंड ऑप्शन की बात करते हैं। सेकेंड ऑप्शन पिन के जस्ट ऊपर की तरफ देखिए लिखा है use my Google account instead, तो मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूं। अब कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, तो यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई your account. आगे चल के डिवाइस का frp bypass करने के लिए आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट वेरीफाई करना होगा। ये देखिए फाइनली वेरीफाई your account का ऑप्शन आ गया। ओके, तो अब दोस्तों अगर आपको इस डिवाइस का गूगल अकाउंट यहाँ पे पता है तो आप सिंपल ईमेल और फोन में एंटर कर दें, नीचे से नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अगर आप सही गूगल अकाउंट एंटर करते हैं तो डिवाइस आपकी बहुत आसानी से अनलॉक हो जाएगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली डिवाइस का गूगल अकाउंट भी हमको नहीं पता है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, मेरी इस वीडियो को देखने के बाद विदाउट पीसी विदाउट लैपटॉप घर बैठे बैठे बिल्कुल फ्री में आप अपने redmi A one का frp bypass कर सकते हैं। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको करना क्या होगा दोस्तों, डिवाइस का टॉक बैक ऑन करना होगा, ठीक है। अब टॉक बैक कैसे ऑन होता है? टॉक बैक ऑन करना बहुत सिंपल है। ये जो वॉल्यूम अप डाउन बटन आप देख रहे हैं, ठीक है, आपको करना क्या, इन दोनों बटन को कुछ देर तक प्रेस करके रखेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में टॉक बैक का नोटिफिकेशन शो करेगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, मैं क्या करता हूं, वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को कुछ देर तक प्रेस करके रखता हूं। अभी देखिएगा टॉक बैक का नोटिफिकेशन डिस्प्ले पे शो करेगा और ये देखिए दोस्तों टॉक बैक का नोटिफिकेशन डिस्प्ले पे शो कर दिया, ठीक है। आपके पास दो ऑप्शन है, turn on and don't turn on. आपको करना क्या, सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक कर देना है। ओके, अब देखिए अभी भी आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन नहीं हुआ है। अभी आपको करना क्या होगा, फिर से दोस्तों फिर से आप वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखेंगे तो फाइनली आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैं क्या करता हूं, मैं फिर से वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखता हूं। अब देखिएगा नीचे की तरफ देखिए मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑन, और ऊपर की तरफ देखिए लिखा है welcome to talk back, यानी कि अब हमारे डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑन हो गया। ओके, तो टॉक बैक ऑन हो गया। एक चीज यहां पे ध्यान दें, जब आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑन हो जाता है तो आपका टच प्रॉपर वर्क नहीं करता है। कहने का मतलब यह है कि पहले आप कहीं भी एक बार क्लिक करते थे तो आपका टच वर्क करता था, लेकिन अब चूंकि टॉक बैक ऑन हो चुका है इसलिए आपको कहीं भी डबल क्लिक करना होगा। ओके, तो टॉक बैक ऑन हो गया। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। अब दोस्तों डिस्प्ले पे आपको उल्टा एल ड्रॉ करना है। पिक्चर आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम तरीका से आप यहाँ पे उल्टा एल ड्रॉ करें। ओके, जैसे ही उल्टा एल ड्रॉ करेंगे तो आपके सामने ये परमिशन आ जाएगा, ठीक है। आपको करना क्या है, इस परमिशन को अलाउ कर देना है। तो परमिशन को अलाउ करने के लिए वाइल यूजिंग the app लिखा हुआ है, यहाँ पे आप डबल क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपल डबल क्लिक करता हूं। ओके, जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे दोस्तों एक न्यू इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए आपको करना क्या है, नीचे की तरफ दो ऑप्शन मिलता है, कैंसल और यूज वॉइस कमांड्स। आपको सिंपल यूज वॉइस कमांड्स पे एक बार क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद अब देखिए आपको करना क्या है। अब डिस्प्ले पे आपको कहीं भी डबल क्लिक करना है और बोलना है गूगल असिस्टेंट। तो इससे क्या होगा, आपके डिस्प्ले पे यहाँ पे एक छोटा सा पॉपअप बॉक्स ओपन हो जाएगा, ठीक है। मैं प्रैक्टिकली दिखाता हूं। मैं कहीं भी डबल क्लिक करूंगा और बोलूंगा गूगल असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट, और ये देखिए दोस्तों add account use without Google account, ये पॉपअप बॉक्स आ गया, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सिंपली क्लिक करना है use without a Google account पे दो बार, क्योंकि यहाँ पे टॉक बैक ऑन है ना, तो आपको सिंपल इस ऑप्शन पे डबल क्लिक करना होगा, ठीक है। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस शो करेगा। अब देखिए आपको करना क्या है, अब फाइनली आपको डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑफ कर देना है। तो ऑफ कैसे होगा, सेम तरीका है, जैसे आपने ऑन किया था सेम तरीका से ऑफ होगा, यानी कि अप डाउन इन दोनों बटन को आप कुछ देर तक प्रेस करके रखेंगे तो आपके डिवाइस का टॉक बैक ऑफ हो जाएगा। तो ये देखिए वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को मैं एक साथ प्रेस करके रखता हूं और ये देखिए मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑफ, यानी कि अब हमारे डिवाइस का टॉक बैक पूरी तरह से ऑफ हो गया, ठीक है। अब दोस्तों आपका जो ये टच है ना बिल्कुल प्रॉपर पहले की तरह वर्क करेगा। अब देखिए आपको करना क्या है, सिंपल आप इस एरो पे क्लिक करें, यहां देखिए बहुत सारी लैंग्वेज है, आप यहां से इंग्लिश करें और उसके बाद डन पे क्लिक कर दें। ओके, ये देखिए टॉक बैक डिसेबल का ऑप्शन यहां से ये ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा, ठीक है। और ये देखिए गूगल असिस्टेंट यहां पे ओपन हो जाएगा। आपको करना क्या है, यहां पे देखिए कीबोर्ड है, आप सिंपल इस कीबोर्ड पे क्लिक करें, ठीक है। जैसे इस कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस का कीबोर्ड यहां ओपन हो जाएगा। उसके बाद अब देखिए आपको करना क्या है, यहां पे लिखा है टाइप ए मैसेज, यहां पे आपको टाइप करना है ओपन सेटिंग्स। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहां पे हम सिंपल टाइप कर देते हैं ओपन सेटिंग्स। ओके, उसके बाद इस एरो पे क्लिक करेंगे। जैसे ही इस एरो पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस की मेन सेटिंग यहां पे ओपन हो जाएगी। और ये देखिए दोस्तों फाइनली आप देख सकते हैं हमारे डिवाइस की मेन जो सेटिंग है, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो गई, ठीक है। आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप्स का, आप ऐप्स पे क्लिक करें। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली क्लिक करना see all thirty six apps पे, ठीक है। जैसे ही सी ऑल थर्टी सिक्स ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशंस की लिस्ट है, ये देखिए सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपको यहाँ पे शो करने लगेगी। ओके, आपको करना क्या है, आप यहाँ पे नीचे आए, नीचे आएंगे तो यहाँ एक एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा दोस्तों गूगल प्ले सर्विसेज, ये रहा, आप सिंपल इस पे क्लिक करें, ठीक है। और अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको इस एप्लीकेशन को डिसेबल करना है और उसके बाद फोर्स स्टॉप। कैसे करेंगे, आप यहां से इसे डिसेबल करें, उसके बाद डिसेबल ऐप कर दें, उसके बाद यहां से फोर्स स्टॉप कर दें और लास्ट में आपको सिंपल ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये जो गूगल प्ले सर्विसेज है ये पूरी तरह से डिसेबल हो गया और फोर्स स्टॉप हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, अब यहां से बिल्कुल बैक चले जाना है बिल्कुल होम स्क्रीन पे। अभी भी देखिए दोस्तों ऊपर की तरफ आपको छोटा सा लॉकर शो कर रहा है, ठीक है। तो हम यहां से बिल्कुल नॉन स्टॉप बिल्कुल बैक चले आते हैं, आपको बिल्कुल बैक चले आना है बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ये देखिए हम होम स्क्रीन पे आ गए। अब देखिए आपको करना क्या है, अभी भी देखिए लॉकर शो कर रहा है। ओके, अब आपको करना क्या है, अब आपको एंड्रॉयड सेटअप करना है। तो चलिए सेटअप करते हैं। तो इसके लिए सिंपल हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, यहां नीचे से नेक्स्ट करेंगे, इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, यहां से ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन को आप सिंपल स्किप कर दें। ओके, और कुछ सेकंड यहां पे वेट करें। यहां पे आपको नियर अबाउट चालीस से पैंतालीस सेकंड वेट करना है। ओके, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, वीडियो के सारे स्टेप्स को बहुत ध्यान से फॉलो करिएगा, तब जाके आप अपने Redmi A one का F R P bypass कर पाएंगे। ओके, तो यहां पे देखिए लिखा जस्ट अ फ्यू मोमेंट, आपको कुछ सेकंड तक वेट करना है, मैक्सिमम चालीस से पैंतालीस सेकंड।
दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं redmi A one का F R P bypass करने का तरीका। वीडियो अगर अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। ओके, और यहाँ देखिए दोस्तों, ये don't copy show किया तो आप don't copy पे क्लिक करें। ओके, और कुछ सेकेंड वेट करिए। और अब दोस्तों अब देखिए, अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, just a second checking for updates, just a second checking for updates, ये देखिए कंटिन्यू रिपीट कर रहा है। ओके, और ये देखिए कंटिन्यू राउंड कर रहा है। ओके, ये just a second checking for update और ये कंटिन्यू राउंड करेगा। ओके, अब आपकी डिवाइस बिल्कुल स्टक हो जाएगी, आगे कोई भी प्रोसेस नहीं होगा। ओके, तो अब देखिए आपको करना क्या है। अब यहां से आप बैक चलेंगे, एक एक पॉइंट बैक जाएंगे, आपको यहां पे शो करेगा सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन। ठीक है, तो आपको बैक जाना है सेटअप ऑफलाइन वाले ऑप्शन पे। तो यहां से आप एक एक पॉइंट बैक आए, ओके, एक पॉइंट और बैक आए और ये देखिए सेटअप ऑफलाइन यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है, लेकिन अब देखिए, अब मैं अगर सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करूंगा तो हमारे डिवाइस का F R P bypass नहीं होगा। मैं आपको करके दिखा देता हूं। ठीक है, तो आपको सिंपल सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करना है, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करिए। ओके, और ये देखिए जस्ट अ सेकेंड, अब ये कंटिन्यू यहां पे रिपीट करेगा, just a second, just a second, just a second, और ये कंटिन्यू यहां पे राउंड करेगा। ओके, अभी भी आपके डिवाइस का F R P bypass नहीं हुआ। अब आपको करना क्या होगा, अब यहां से आप बिल्कुल बैक चले आए, बिल्कुल बैक यानी कि आपको बिल्कुल बैक चले आना होम स्क्रीन पे। ओके, हम आ गए होम स्क्रीन पे। अब देखिए आपको करना क्या, अब फिर से आपको डिवाइस का टॉक बैक ऑन करना है। ठीक है, तो टॉक बैक कैसे ऑन होगा मैंने पहले भी बता दिया, आप सिंपल वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखें। ठीक है, तो ये देखिए वॉल्यूम अप डाउन इन दोनों बटन को मैं एक साथ प्रेस करके रखता हूं। ये देखिए मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑन, ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं welcome to talk back, यानी कि टॉक बैक ऑन हो गया। ठीक है, अब आपको करना क्या है, अब बिल्कुल पिछली बार की तरह उल्टा एल आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है, पिक्चर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो हम सिंपल यहाँ पे उल्टा एल ड्रॉ करेंगे। जैसे ही उल्टा एल ड्रॉ करेंगे तो ये देखिए सेम इंटरफेस पहले की तरह ये वॉइस कमांड यहाँ पे एक्टिव हो जाएगा। ठीक है, आपको दो ऑप्शन मिलता है, कैंसल, यूज वॉइस कमांड्स। आपको सिंपल एक बार यूज वॉइस कमांड्स पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद अब देखिए सेम पिछली बार की तरह आपको डबल क्लिक करना है और बोलना है गूगल असिस्टेंट। ठीक है, तो मैं डिस्प्ले पे कहीं भी डबल क्लिक करूंगा और बोलूंगा गूगल असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट। और ये देखिए दोस्तों, यहां देखिए गूगल असिस्टेंट ओपन हो गया, लेकिन यहां पे एक छोटी सी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। ठीक है, आप यहां ऊपर की तरफ देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी वाईफाई से कनेक्ट है, लेकिन यहां पे लिखा है check your internet connection and try again. ठीक है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, टॉक बैक आपने ऑन किया था, सबसे पहले तो आप टॉक बैक ऑफ करें। ठीक है, तो ऑफ करने का तरीका सिंपल है, अप डाउन इन दोनों बटन को आप एक साथ प्रेस करके रखें। तो ये देखिए मैं डिवाइस का टॉक बैक ऑफ कर लेता हूं।
देखिए नीचे की तरफ मैसेज आ गया टॉक बैक टर्न ऑफ, यानी कि अब हमारे डिवाइस का टॉक बैक ऑफ हो गया, ठीक है। और अब देखिए यहां पे लिखा है चेक your internet connection, ठीक है। ये देखिए मैं माइक पे क्लिक करता हूं तो बार बार ये देखिए बार बार यही ऑप्शन यहां पे रिपीट करेगा, चेक your internet connection. ये देखिए चेक your internet connection, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, अब यहां ऊपर की तरफ देखिए दोस्तों, यहां पे आपको ये आइकन मिलता है, सिंपल आप इस आइकन पे क्लिक करें। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद बिल्कुल नीचे आए, बिल्कुल नीचे एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी पॉलिसी का, आप इस पे क्लिक करें। प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ देखिए आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है, तो आप सिंपल शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, जैसे ही शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ नीचे की तरफ देखिए शेयर के ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। आपको करना क्या है, इन सारे ऑप्शन में से ये जो मैसेज ब्लू कलर का है आपको सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। कुछ सेकंड वेट करिए, यहां पे देखिए कैंसल और न्यू मैसेज का ऑप्शन आ गया, आप सिंपल न्यू मैसेज पे क्लिक कर दें, ठीक है। जैसे ही न्यू मैसेज पे क्लिक करेंगे तो यहां ऊपर की तरफ ध्यान दीजिए, यहां पे लिखा है type a name phone number, ठीक है। आपको यहां पे टाइप कर देना है वन टू वन, ठीक है। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं, तो आप सिंपल यहां पे नंबर टाइप कर दें वन टू वन, ओके। उसके बाद यहां पे देखिए send to one two one का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक कर दें। ओके, अब देखिए दोस्तों यहां पे देखिए मैसेज ऑटोमेटिकली आ गया। आपको करना क्या है, इन सारे मैसेज को सेलेक्ट ऑल करके इसे डिलीट कर देना, ठीक है। तो मैं इसे पूरा डिलीट करता हूं, ठीक है। और अब इस टेक्स्ट बॉक्स में आपको टाइप करना है W W W dot YouTube dot com. Display पे आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहां पे हम सिंपल टाइप कर देते हैं W W W dot YouTube dot com. Okay, ये देखिए मैंने टाइप किया W W YouTube dot com without space, ठीक है। आपको सिंपल एस एम एस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे मैंने एस एम एस पे क्लिक किया तो यहां पे देखिए यूट्यूब डॉट कॉम करके एक लिंक बन गया, ठीक है। आपको इस लिंक को रिफ्रेश कर देना है। रिफ्रेश करने के लिए यहां पे देखिए लिखा है टैप टू लोड प्रीव्यू, आप एक बार इस पे क्लिक कर दें। ओके, अब देखिए आपको करना क्या है, अब ये यूट्यूब डॉट कॉम का लिंक बन गया, आपको सिंपल इस लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो मैं सिंपल इस लिंक पे क्लिक करता हूं। ओके, और ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं यूट्यूब का एप्लीकेशन फाइनली हमारे डिवाइस में ओपन हो गया। लेकिन लेकिन यहां पे देखिए इनेबल गूगल प्ले सर्विसेज और यहां पे इनेबल का ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो अब मैं बता दूं दोस्तों, आपको याद होगा आपने एक एप्लीकेशन डिसेबल किया था गूगल प्ले सर्विसेज, अब बारी है उसे इनेबल करने की, ठीक है। तो कैसे इनेबल करेंगे, सबसे पहले आप सिंपल यहां इनेबल पे क्लिक करें तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में गूगल प्ले सर्विसेज का ऐप इन्फो यहां पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। और आपने गूगल प्ले सर्विसेज को डिसेबल किया था, आपको उसे इनेबल करना है, तो बहुत सिंपल है। इनेबल करने के लिए सिंपल आप यहां से इनेबल पे क्लिक कर दें। ये देखिए गूगल प्ले सर्विसेज इनेबल हो गया, ठीक है। अब इनेबल हो गया। अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको यहां से बिल्कुल बैक चले जाना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे, ठीक है। तो हम यहां से बिल्कुल बैक चलेंगे, आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप यहां से बिल्कुल बैक चले जाना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। ओके, तो यहां से हम बिल्कुल बैक आ गए होम स्क्रीन पे। अब देखिए आपको करना क्या है, अब आपको एंड्रॉयड सेटअप करना है। तो चलिए सेटअप करते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे ध्यान दीजिएगा, जल्दबाजी नहीं, बहुत ध्यान से, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्लिक करेंगे स्टार्ट पे, ओके, उसके बाद नेक्स्ट पे, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। उसके बाद आप सिंपल इस बॉक्स को चेक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। अब यहां पे स्किप का ऑप्शन आ गया, आपको स्किप पे क्लिक करना है, उसके बाद एक पॉइंट बैक आ जाना है, ठीक है। तो पहले हम स्किप पे क्लिक करेंगे, ओके, उसके बाद एक पॉइंट बैक आना है तो एक पॉइंट बैक आएंगे, एक पॉइंट बैक आएंगे दोस्तों। ये देखिए एक पॉइंट बैक में नहीं आया, यहां से आपको एक पॉइंट बैक आना है तो यहां पे सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन शो करेगा, तो एक पॉइंट बैक आते हैं, ये देखिए सेटअप ऑफलाइन का ऑप्शन शो कर दिया, ठीक है। तो पहले क्या होता था दोस्तों, जब हम सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करते थे तो डिवाइस हमारी बिल्कुल स्टक हो जाती थी, जस्ट अ सेकेंड और कंटिन्यू राउंड करती थी। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि हमारे डिवाइस का frp bypass हो चुका है। मैं आपको सेटअप करके दिखाता हूं, ठीक है। तो मैं सिंपल सेटअप ऑफलाइन पे क्लिक करूंगा, यहां से कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, ठीक है। कुछ सेकंड वेट करिए, ये देखिए गूगल सर्विसेज आ गया, ठीक है। तो गूगल सर्विसेज आ गया, इसका मतलब हमारे डिवाइस का frp bypass हो गया। फिर भी मैं आपको कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। तो सिंपल हम मोर पे क्लिक करेंगे, मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ओके। ये देखिए सेट ए पिन का ऑप्शन आ गया, तो इस ऑप्शन को आप सिंपल यहां से स्किप कर दें, यहां से स्किप एनीवे कर दें, ओके। कुछ सेकंड वेट करें, यहां पे यहां से आपको सिंपल नेक्स्ट करना है। ये देखिए गेटिंग रेडी, तो कुछ सेकंड वेट करिए। फाइनली आपके डिवाइस का frp पूरी तरह से bypass हो चुका है। यहां पे आपको दस सेकंड तक मैक्सिमम वेट करना है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली हमारी डिवाइस redmi A one, इसका frp यानी कि गूगल अकाउंट पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया, डिवाइस हमारी पूरी तरह से अनलॉक हो गई, ओके। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस है redmi A one का frp bypass करने का, यानी कि डिवाइस का गूगल अकाउंट लॉक रिमूव करने का। ये ट्रिक आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो वीडियो के लास्ट में एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा दोस्तों, इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए, और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.